तो पीछे बैकग्राउंड में ये मंदिर देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं आज कौन से साइट पे हूँ और कहाँ हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहता हूँ। बहुत मेहनत लगती है दोस्तों वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आप लोगों को जो दिखाने वाला हूँ, जो बताने वाला हूँ, खैर इस प्रोजेक्ट के ऊपर मैं काफ़ी वीडियोस दे चुका हूँ। मैं हूँ sector 89 smart world and M3M solitude के साइट पे। आज मैं आपको इस वीडियो में m3m का इसी प्रोजेक्ट में जो मिलने वाला फ्लैट है उसकी सैंपल वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। किस तरीके का उसमें लेआउट बना है, कितना उसमें स्पेस है, क्या उसमें ऑफिस स्पेस जो आपको माई स्पेस करके मिले हुए हैं, क्या कितना उसका साइज़ है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें, इसमें बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। हाँ, वैसे अगर बात करें तो इस लोकेशन में जब शुरू में करीब करीब छः महीने पहले इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी और आज की डेट में अगर मैं भी देखूं, आ, मैं अपने अंदाजे से ही बताता हूं, अगर औरों के भी नज़रिए से आप देखो तो मेरे हिसाब से ऑल ओवर gurgaon में अब तक कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं आया था जिसने छः महीने में इतना काम किया है, किसी ने भी नहीं। शुरू में जब ये प्रोजेक्ट आया था तो बहुत सारे लोगों के कमेंट्स थे, बहुत सारे लोगों का ये कहना था कि पता नहीं बिल्डर बनाएगा नहीं बनाएगा, जो बिल्डर कमिटमेंट कर रहा है वो पूरी करेगा या नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे बिल्डर ने बहुत ही अच्छा काम किया है। मैं आपको कंस्ट्रक्शन अपडेट भी दिखाऊंगा और आपको एक्चुअल साइज़ भी दिखाऊंगा, क्या साइज़ निकल के आ रहा है 3.5 BHK में। तो इतना जैसे शुरू में एक बात आई थी सामने कि जी बहुत ही छोटे साइज़ दे रहा है, कारपेट एरिया बहुत कम दे रहा है, लेकिन उसके साथ आपको जो ऑफिस स्पेस माई स्पेस मिल रहा है उसके तर, अगर उस हिसाब से देखें तो बहुत ही सफिशिएंट एक एक्सेप्टेबल साइज़ आपको मिल रहा है, कोई बुराई नहीं है इस साइज़ में। तो चलो वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से साइट में आपको अपडेट हुई है, क्या कंस्ट्रक्शन अपडेट है और क्या इसके लेआउट है। बाकी अगर अभी तक भी आपने चीज़ें नहीं खरीदी हैं और इसको आप स्टडी कर रहे हैं, इसके ऊपर आप देख रहे हैं कि जी इसमें मुझे चीज़ लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, विचार बना रहे हैं, तो प्लीज़ इस चीज़ को आप कैच करिए, इस चीज़ को लीजिए, क्योंकि अभी भी जिन बायर्स ने करीब करीब सात आठ महीने पहले इन चीज़ों में अपना आ, हाथ डाला था, जिन लोगों ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया था, इस चीज़ को ख़रीदा था, आज उनको मोटा मोटा अगर बिल्डर के नज़रिए से देखा जाए तो करीब करीब 25 लाख रुपए का बेनिफिट उन कस्टमर्स को हो चुका है, क्योंकि इसमें अप्रिशिएशन उतनी बिल्डर दे चुका है उन कस्टमर्स को। अच्छा ऑप्शन है। 3.5 BHK में इसमें जल्द ही यूनिट आने वाली है और 2.5 BHK में अभी भी यूनिट्स बाकी है। तो 2.5 और 3.5 के इसमें ऑप्शंस हैं, तो ज़्यादा यूनिट्स नहीं हैं, थोड़ी ही यूनिट है। आप कांटेक्ट करें, देखें चीज़ें, समझे। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना करके मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ क्या कुछ इसमें साइज़ है और कौन सा इसका लेआउट निकल के आ रहा है। 3.5 BHK के सैम्पल ACTUAL video जो 89 में बिल्डर ने बनाया उसकी मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी मैं हूँ 3.5 BHK के एंट्री पे।
और ये इसका ड्राइंग रूम बनेगा, सामने बालकनी है। मैं आपको इस कॉर्नर से एक बार दिखा देता हूँ। ये ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया ठीक है, ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं है तो इतना छोटा साइज़ भी नहीं है जितना मार्केट में हवा हो रहा था कि बहुत ही छोटा साइज़ मिलेगा। ये रूम है जिसके साथ बालकनी अटैच्ड होगी, वॉशरूम के साथ इसमें अटैच्ड रूम मिल रहा है आपको, अटैच्ड वॉशरूम आपको मिल रहा है। तो जो फिटिंग्स हैं और टाइल्स हैं बढ़िया क्वालिटी है, अच्छी क्वालिटी है, कोई बुराई नहीं है इस प्रोजेक्ट में और काफ़ी अच्छा लेआउट है। ये अगर आप देख पा रहे हैं तो ये स्टडी रूम इसका होगा, स्टडी स्पेस इसमें अलग से दिया गया है वो, प्लस ये किचन है, सामने यूटिलिटी स्पेस, दोनों बेडरूम के साथ में जो बालकनी अटैच है वही आपको किचन के साथ मिलेगी। ये बेडरूम, सेकंड बेडरूम आप इसे लगा लीजिए, आप देख लीजिए सेकंड बेडरूम, ये इसका वॉशरूम। यहाँ से बालकनी में आप जैसे जाते हैं तो ये या लगा लीजिए आप बालकनी, और ये किचन वाली बालकनी दोनों बेडरूम से अटैच्ड, और ये तीसरा बेडरूम। तो काफ़ी अच्छा लेआउट है, अच्छा सैंपल बनाया हुआ है। इसमें बेसमेंट में भी अगर हम देखें तो ये बेसमेंट में जो ऑफिस स्पेस है, मैं अब बेसमेंट में हूँ फ़िलहाल। आप ये देखिए चारों ऑफिस स्पेस, एक ये हो गया फर्स्ट ऑफिस स्पेस, काफ़ी स्पेसियस है, अच्छा स्पेस है इसमें। ये सेकंड स्पेस हो गया, स्पेशियस है, खुले हुए हैं काफ़ी, इतने कंजेस्टेड नहीं है। ये तीसरा ऑफिस स्पेस हो गया जिसमें एक गली टाइप से आप निकल के जाते हैं, लॉबी टाइप से, फोयर एरिया, और ये आ जाती है आपका ओपन स्पेस, इसमें एक माई स्पेस ये हो गया। चौथा जो इसका ऑफिस है, ऑफिस स्पेस ये है चौथे वाले का। तो काफ़ी अच्छे अच्छे लेआउट्स हैं, काफ़ी अच्छा ऑफिस स्पेस भी इसमें मेंटेन है। प्रोजेक्ट के बारे में आपको पता ही होगा कि ग्राउंड प्लस फोर का कॉन्सेप्ट है और थ्री पॉइंट फाइव या टू पॉइंट फाइव के साथ में ऑफिस स्पेस भी आपको हर फ्लैट के साथ मिल रहा है और टेरेस भी आपको हर फ्लैट के साथ मिल रहा है। तो ये लिफ्ट लॉबी होगी, लिफ्ट लॉबी से जैसे आप लिफ्ट से निकलते हैं सीधे अपने ऑफिस स्पेस में एंटर करेंगे, तो अच्छा ऑप्शन है। मैं आपको कंस्ट्रक्शन अपडेट दिखा देता हूँ। ये कंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी स्टेज पे कंस्ट्रक्शन इसकी चली हुई है। कई ऐसे टावर्स हैं जिसमें फोर्थ फ्लोर तक का काम कंप्लीट हो चुका है, फिनिशिंग चल रही है, बहुत ही तेज़ी से इसमें काम चल रहा है। बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है, अच्छे स्पेस हैं।
डक्स ये यही हैं प्रोजेक्ट पे ही। तो ये आप कंस्ट्रक्शन देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी स्पीड से कंस्ट्रक्शन इसमें हुई है। ये देखिए आप कंस्ट्रक्शन लगभग सभी टावर्स में बेसमेंट से ऊपर काम आ चुका, टोटल सभी में। बेसमेंट में जो ऑफिस स्पेस है वो सब में बन चुके, उससे ऊपर काम आ चुका। और बहुत सारे ऐसे टावर जिसमें चार फ्लोर तक के काम कंप्लीट है, चार फ्लोर तक का टोटल कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट है। तो बहुत ही तेज़ी से इसमें कंस्ट्रक्शन चली हुई है। कुछ एक यूनिट्स इसमें अभी भी आपको मिल जाएंगी टू प्लस वन और थ्री प्लस वन में। तो अच्छी चीज़ें हैं, अच्छा लेआउट है, अच्छा बिल्डर है, काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है। अगले डेढ़ साल में आपको पोजीशन मिल जाएगी, डेढ़ साल से भी पहले बिल्डर पोजीशन दे देगा। जिस हिसाब से काम कर रहा है, ये छः महीने के अंदर की कंस्ट्रक्शन है। अगर आप देख पा रहे हैं छः महीने के अंदर की कंस्ट्रक्शन, आप सोच भी नहीं सकते gurgaon में कोई इतना तेज़ी से काम कर सकता है। जिस हिसाब से इन्होंने प्रोजेक्ट शुरू में सेल किया तब बोला था कि जी इतने जल्दी हम प्रोजेक्ट को डिलीवर करेंगे, इतने टाइम में हम बना देंगे, उस हिसाब से बहुत ही अच्छी स्पीड से काम चल रहा है, डिले नहीं है प्रोजेक्ट बिल्कुल भी। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे भी और कॉल करके भी। धन्यवाद।